एक दफ़ा का झीकर है कि एक जंगल में बहुत सारे परिंदे मिल जूल कर बहुत ही खुशी से जिंदगी गुजार रहे थे वही पर दूसरी तरफ चुँन्नो और मुन्नो नाम के दो परिंदे भी रहते थे वो आपस में मिया भीवी थे मुन्नूम बहुत ही समझधा थी उसे हर वक्त अपने गर की फिक्र लगी रहती थी मेरा गुंसला तो बहुत ही कच्चा है अभी बरसाथ का मौसम भी आने वाला है मुझे अपने गर को पका बनाने ही होगा मुझे इस मामले में चुन्नू से बात करने चाहिए ताकि हम मिलजूल कर अपने गर को पका कर सके फिर वो अपनी शोहर से बात करने उसके गुंसले की तरफ चाती है और वहाँ जाकर कहती है ज़िल जद्व जहित के बाद वो अपना पकागड बनाने में काम्याब हो जाती है और खुशी से वहां रह लेती है फिर अचनक सोचने लगती है कि मुझे दुबरा मुन्नों के पास जाना चाहे है ताकि वो अनाजमा करने में मेरी मदद कर सके किनकी हमारे आड़ों में से अवे चूजे निकलने वाले है अरे चुन्नों मेरी बात सुने आगे बरसात का मुसम आने वाला है और हमारा गुंसला भी बहुत ही कच्चा है तो हमें मिलकर पकागर बनाना होगा कल आप भी आ जाए में भी आ जाती हूँ और साथ मिलकर पक्ते किता में शुरू कर देते हैं ये के कर वो तिंके जम्ह करने के लिए दूर खेतों की तरफ निकल जाती है और उसका मियां वही पड़ा रहता है वो टस से मस नहीं होता है मुन्नो का दिमाग खराब हो गया है कोई बरसाथ का मुस्समने आने वाला है मैं तो अपने लिए सोजाता हूँ टाटा एक दिन अचनक तेज पारिस स्टार्ट हो गई और चुन्नो का गुंसला गिर कर तबाह हो गया चुन्नो एक मिनिट को जाया के बागा बागा मुन्नो के गर की तरफ बाग गया ताकि वहां पना ले सकता चुन्नो तुम अभी हमारे पास क्यों आ गए तुमने एक जगे में भी मेरी मदद नहीं थी मैंने बड़ी मुश्किल से मिहनत करकी ये पक अगर बना लिया बच्चे भी मेने बढ़े कर लिये तकरीबने अभी उड़ने के काबल हो गए अब मुझे तुमारे कोई जरुरत नहीं है मैं अपनी के पे बहुत शर्मिनदा हूँ मुझे पता है मैंने आपका साथ नहीं दिया लेकिन अभी मुझे माफ कर देया इंदा से इसा नहीं होगा